नमस्कार दोस्तों, Vibes of India में मैं नसरीन आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, बात करेंगे देश के LakhimpurKheri की। अब आप समझ ही गए होंगे मैं किसके बारे में बात करूंगी। जी हाँ, यहाँ पर किसानों पर जो जुर्म हो रहा है सरकार और वहाँ के प्रशासन के द्वारा, उसको लेकर आज हम बात करेंगे। और ये मुद्दा पूरे देश में बड़ा एक चर्चा का विषय बना हुआ है। लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि आखिर क्यों सरकार द्वारा किसानों के हक छीने जा रहे हैं। वैसे हाल ही में दो ऐसे वीडियो वायरल भी हुए हैं जिसमें एक वीडियो में एक किसान को गाड़ी के तले कुचला जा रहा है, लेकिन आखिरकार कार्रवाई नहीं हो पा रही, जिसमें बीजेपी के एक नेता और उनके बेटे का भी नाम शामिल है, लेकिन पुलिस इस पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रही किसानों के साथ, हर एक को ये सवाल है। अब आगे अगर हम बढ़ें तो आज ही की बात करें तो Rahulgandhi और priyanka gandhi को भी LakhimpurKheri में जाने के लिए रोका गया था वहां के प्रशासन के जरिए, और उन्हें नहीं वहां का दौरा करने दिया गया। और इसी को चलकर एक बड़ा एक नाटकीय जैसे कहते हैं एक दृश्य खड़ा हो गया, वो भी कहाँ, लखनऊ के एयरपोर्ट पर। जी हाँ, लखनऊ के एयरपोर्ट पर कुछ ऐसी तस्वीरें दिखी कि जो शायद ही कभी पहले दिखी होगी। यहाँ पर Rahulgandhi को रोक दिया गया, उन्हें LakhimpurKheri जाने को मना कर दिया गया। उसके बाद उन्हें परमिशन भी दी गई। कुछ देर घंटों के बाद उन्हें जब परमिशन दी गई तो उन्हें आर्मी द्वारा, वहाँ का प्रशासन द्वारा उन्हें एयरपोर्ट के बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा था, और जिसके चलते Rahulgandhi ने अपनी नाराज़गी भी जताई थी और ये भी वीडियो इतना ही वायरल हुआ। और साथ ही साथ Rahulgandhi और पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी धरना पर भी बैठे और भी कुछ कांग्रेसी कार्यकर और कांग्रेसी नेता उनके साथ जुड़े थे। लेकिन यहाँ ये सवाल उठता है कि आखिर क्यों ये जुर्म है वो क्यों हो रहा है। Rahulgandhi ने सीधा सीधा निशाना यूपी सरकार पर साधा कि यूपी सरकार द्वारा ये दमन किया जा रहा है किसानों पर भी और साथ ही अन्य लोगों पर भी। और अब जिस तरह से अपडेट्स मिल रहे हैं, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि आखिरकार जो लोग हैं, जो गुनहगार हैं और जो जुर्म कर रहे हैं, उनके नाम भी जब बाहर आ चुके हैं, लोगों को पता है, लेकिन प्रशासन किस बात की राह देख रहा है, प्रशासन की ओर से क्यों कोई ठोस कदम नहीं लिए गए हैं जिन्होंने ये किया है, जिन्होंने मारामारी की है, जिन्होंने किसानों पर जुर्म किया है, आखिर क्यों ये सारी चीजें किसानों के साथ हो रही है।
हत्यारों को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? आखिर क्या मजबूरी है? उन्हें क्यों बचाया जा रहा है? हत्यारों ने दिन दहाड़े इतनी भीड़ के सामने किसानों को अपनी गाड़ी से कुचल दिया और फिर भी अभी तक हत्यारों की गिरफ्तारी नहीं हुई है। उन्हें क्यों बचाया जा रहा है? सरेआम इतनी भीड़ के सामने कोई इतने लोगों को रौंदते हुए निकल जाए और पूरा सिस्टम उस हत्यारे के सामने नतमस्तक होके घुटने टेक के उसे बचाने में लग जाए, ऐसा तो हिंदी फिल्मों में देखा करते थे।
प्रधानमंत्री जी, आज हर देशवासी टीवी और सोशल मीडिया पे देख रहा है कि एक गाड़ी आई और किसानों को रौंद के चली गई। जिस तरह से पूरी सरकार हत्यारों को बचाने में लगी है, इस सबसे क्या संदेश दिया जा रहा है कि अगर आप कोई नेता हो या अमीर हो तो आप अपनी गाड़ी से किसी को भी कुचल सकते हो। उस गाड़ी ने सिर्फ वहां मौजूद किसानों को नहीं कुचला, बल्कि इस देश के सभी किसानों को कुचला है, इस देश के गरीबों को कुचला है। ऐसा लगता है कि उस गाड़ी ने पूरी सरकार को ही कुचल दिया है, पूरे सिस्टम को कुचल दिया है।
तो Rahulgandhi ने मीडिया से बात करते हुए ये भी कहा कि आप इसे कैमरा में दिखाओ कि किस तरह से हमें रोका जा रहा है, किस तरह से हमें एयरपोर्ट पर बंद किया गया है, एयरपोर्ट से हमें निकलने नहीं दिया जा रहा। और ये वीडियो भी काफ़ी वायरल हुआ था, दो वीडियो, एक किसानों को किस तरह से यहाँ पर मार मारा जा रहा है, उन्हें गाड़ियों के तले कुचला जा रहा है, और दूसरा वीडियो Rahulgandhi को एयरपोर्ट से बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा। और बीजेपी के एक नेता का नाम इसमें शामिल होना, वो बाहर आना और उस पर भी कार्रवाई नहीं होना, ये सारे मुद्दे जिस पर सीधा-सीधा दिख रहा है कि कहाँ है हमारे देश का लोकतंत्र, कहाँ है हमारे देश का संविधान। आगे क्या होगी हलचल LakhimpurKheri में, वो भी हम आपको बताएंगे। आप बने रहिए Vibesofindia के साथ। नमस्कार।